आज हम सामान्य वर्ग के गरीब लोगों को ईबीसी वर्ग के लोगों को पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप भी देते हैं।
तीन महीने बाद लोकसभा चुनावों के पहले मोदी सरकार ने आर्थिक रूप से पिछड़े लोगों के लिए 10 फ़ीसदी आरक्षण का शिगूफा छोड़ा है। लेकिन मोदी सरकार का ये दांव सुप्रीम कोर्ट में संवैधानिक कसौटी पर खरा उतर पाएगा, इसमें तो संदेह है ही।
अगर वो।
उस पर तुर्रा ये कि सरकार के पास नौकरियाँ ही नहीं हैं। केंद्र सरकार की भर्तियों में मोदी सरकार के पहले दो साल में इतनी कमी आई कि उसके बाद इसके बारे में आंकड़े जुटाना ही छोड़ दिया गया। संसद में पेश किए गए आंकड़ों के मुताबिक 2013 में चौहत्तर मंत्रालयों द्वारा एक लाख इक्यावन हज़ार आठ सौ इकतालीस और 2014 में उनहत्तर मंत्रालयों में एक लाख छब्बीस हज़ार दो सौ इकसठ सीधी भर्ती के माध्यम से नियुक्ति की गई, जबकि 2015 में 50 मंत्रालयों में मात्र पंद्रह हज़ार आठ सौ सतहत्तर और 2016 में महज सात हज़ार नौ सौ तीन पद ही सृजित किए गए। मतलब ये कि यूपीए के आखिरी दो साल के मुकाबले मोदी सरकार के पहले दो साल में ही भर्तियों में नब्बे फ़ीसदी की भारी कमी हुई, जो दूसरे साल में पंचानवे फ़ीसदी पर पहुँच गई। और तो और तीन साल में संघ लोक सेवा आयोग, कर्मचारी चयन आयोग और रेलवे भर्ती बोर्ड द्वारा की गई कुल भर्तियाँ भी कम हो गई हैं। 2014-15 में इन तीनों एजेंसियों ने एक लाख तेरह हज़ार पाँच सौ चौबीस भर्तियाँ की थीं, जो 2015-16 में घटकर एक लाख ग्यारह हज़ार आठ सौ सात और 2016-17 में एक लाख नौ सौ तैंतीस ही रह गईं। इतना ही नहीं, मोदी सरकार के कार्यकाल में सरकारी उपक्रमों में एक लाख चालीस हज़ार कर्मचारी कम हो गए। 2014-15 में पंद्रह लाख छियासठ हज़ार की तुलना में 2017-18 में सिर्फ़ चौदह लाख छब्बीस हज़ार कर्मचारी ही रह गए। सच तो ये है कि कार्मिक राज्य मंत्री जितेंद्र सिंह ने 7 मार्च 2018 को लोकसभा में एक प्रश्न के लिखित जवाब में बताया कि सभी सरकारी मंत्रालयों और विभागों को निर्देश दिए गए हैं कि पाँच साल से अधिक समय में खाली पड़े पदों को समाप्त कर दिया जाए। यानी चार साल में सरकार के विभाग प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के मिनिमम गवर्नमेंट के वादे को पूरा करने में मुस्तैदी से जुटे हैं।
वादा किया था चुनाव के पहले कि करोड़ों देंगे और करोड़ों देने के बजाय करोड़ों ले लिए। इसमें सड़क पे लोग हैं, गाँव में हैं, जहाँ जहाँ थे चले गए, बेरोजगार हैं। तो गरीबों के हाथ में जो काम था उसको छीन लिया। अभी 25 लाख सेंट्रल गवर्नमेंट में खाली हैं पद, भर नहीं रहे हैं। This government is against the labour, against the farmers, against the youth, against the nation also.
एक तरफ़ सरकारी नौकरियों में जमकर कटौती हुई तो दूसरी तरफ़ पैंसठ करोड़ लोगों के लिए 10 फ़ीसदी आरक्षण का प्रावधान। ज़ाहिर है कि ये सिर्फ़ एक छलावे और चुनावी जुमले से ज़्यादा कुछ नहीं। 2014 में नरेंद्र मोदी ने 15 लाख रुपए और 2 करोड़ नौकरियों जैसे लुभावने वादों की झड़ी लगा दी थी, जिन्हें बाद में खुद मोदी और बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह ने जुमले करार दिया था। लेकिन सवाल यह है कि क्या लोग एक बार फिर झांसे में आकर बीजेपी को सत्ता में लाएँगे? दिल्ली से शशांक पाठक के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, स्वराज एक्सप्रेस।